एसजीएसटी विभाग ने अक्टूबर 2019 में जांच के दौरान कई फर्जी फर्म पकड़े थे, लेकिन अभी तक उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं हुई है। बताया जा रहा है कि फर्जी बिल काट कर आईटीसी ली जा रही थी। इस बारे में विभाग के grade two commissioner Digvijay Nath Singh ने कहा है कि ऐसे लोगों पर जल्द कार्रवाई की जाएगी।
एसजीएसटी विभाग 21 फर्जी फर्मों के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं कर पाया है। दूसरी तरफ सीजीएसटी विभाग ने ऐसे एक फर्जी काम करने वाले एक व्यक्ति को पकड़कर जेल भेज दिया। 31 अक्टूबर 2019 को विभाग ने फर्जी बिल काटने वाले 21 फर्मों को पकड़ा था, लेकिन कई माह बीत जाने के बाद भी कार्रवाई नहीं हुई। लेकिन ग्रेड टू कमिश्नर दिग्विजय नाथ सिंह का कहना है कि जल्द ही ऐसी कंपनियों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी।
कई कई फर्मों एवं कंपनियों की जाँच हुई है जिनका डिटेल रिपोर्ट तैयार किया जा रहा है। इन सब कंपनियों द्वारा ये पाया गया है कि बिना माल के माल के वास्तविक रिसीट या डिस्पैच के केवल फर्जी फर्जी इनवाइस बनाए गए हैं।
वाणिज्य कर विभाग ने पूर्व में 31 अक्टूबर 2019 के बीच 21 फर्मों की जांच की थी। उस समय पता चला था कि कंपनी फर्जी टैक्स इनवॉइस जारी कर बिना सप्लाई अवैध बिक्री दिखाई और दर्जनों व्यापारियों और कारोबारियों ने इनके माध्यम से इनपुट टैक्स क्रेडिट का लाभ उठाकर सरकार को चूना लगाया। बताया जा रहा है कि 12 फर्म ऐसी हैं जिन्होंने इनवॉइस से आईटीसी लेकर दो से लेकर लगभग पाँच करोड़ तक की चोरी की है। सिर्फ श्यामा राधे ट्रेडिंग कंपनी ने ही सर्कुलर ट्रेडिंग के जरिए 12 करोड़ की खरीद घोषित कर करीब 40 करोड़ की बिक्री के बिल जारी किए। विभाग ऐसी कंपनियों के खिलाफ कार्रवाई करने की तैयारी कर चुका है। सी न्यूज के लिए विनोद जूनियर की रिपोर्ट।